Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको मथुरा के वृंदावन में स्थित प्रेम मंदिर का दर्शन कराने वाली हूँ। जिस तरह आगरा का ताजमहल प्रेम के प्रतीक के रूप में जाना जाता है, वैसे ही वृंदावन का प्रेम मंदिर भी राधा कृष्ण के प्रेम की कहानी कहता है। इस मंदिर की खूबसूरती इतनी मंत्र मुग्ध करने वाली है कि वहाँ दर्शन करने वाले भक्त घंटों के लिए उसकी भव्यता में खो जाते हैं। सच बताऊँ तो मैं जब यहाँ आई तो मुझे यहाँ से जाने का मन ही नहीं हो रहा था, क्योंकि ये इतना ज़्यादा खूबसूरत मंदिर है कि सच बताऊँ तो चाहे आप जितना भी देखें इसे कम ही लगता है। और जब भी राधा और कृष्ण की बात होती है तो इस बात का जिक्र अवश्य होता है कि संसार में आध्यात्मिक प्रेम से राधा कान्हा के प्रेम नहीं कराया है। और कृष्ण का प्रेम सिखाता है कि प्रेम केवल प्रेमी प्रेमिका के बीच ही नहीं बल्कि सखी साथियों, माता पिता, भाई बहनों, पशु पक्षी सभी से हो सकता है। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बगल में आएगा बेल आइकन, उस पर भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी फ्यूचर की कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टा आईडी आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी। और फ्रेंड्स, जगत गुरु कृपालु महाराज द्वारा बनवाया गया है, जो कि श्री कृष्ण के बहुत बड़े भक्त थे और इसी कारण उन्होंने श्री कृष्ण के प्रेम के प्रतीक कहे जाने वाले प्रेम मंदिर का निर्माण कराया। और फ्रेंड्स, इस मंदिर को बहुत ही ज़्यादा लोग पसंद करते हैं और यहाँ पे हर दिन काफ़ी तादाद में श्रद्धालु दर्शन करने के लिए आते हैं। और ये मंदिर इतना खूबसूरत है और इस तरह का बनाया गया है फ्रेंड्स कि अगर आप इसे और भी अच्छी तरह से देखना चाहते हैं तो इसका रियल में खूबसूरती रात में देखने को मिलता है, क्योंकि हर मिनट इस मंदिर का कलर चेंज होते रहता है। पर क्या था ना कि हमें उसी दिन रिटर्न होना था, जिसके चलते हम रात में नहीं रुक पाए और रात में मैंने ये नहीं देखा तो मैं शूट भी नहीं कर पाई। लेकिन अगर कभी फिर से कृपा हुई और हम दोबारा वहाँ पे गए तो मैं रात का सीन ही शूट करूँगी और आप लोगों को ज़रूर दिखाऊँगी कि हर मिनट इस मंदिर के किस तरह से कलर चेंज होते हैं। और ये जितनी मूर्तियाँ यहाँ पे स्थापित हैं वो सारी बिल्कुल मतलब कि चलती फिरती नृत्य करती हुई दिखती हैं और फव्वारे भी चलते रहते हैं, जो कि दिन में ये सारे उतने नहीं चल रहे थे, कुछ कुछ ही चल रहे थे।
और मेन बात था ना कि सर्दियों का टाइम था, जिसके चलते हम रात में नहीं देखें और दिन में अच्छी धूप हो रही थी तो दिन में ही हमने घूम कर देखा। और रात में क्या था ना कि ये गेट भी बंद हो जाता है आठ बजे तक, तो वैसे भी हम अच्छे तरह से नहीं देख पाते। और ऐसे हम लोग दिन में आराम से पूरा दिन रुके और अच्छे तरह से घूम घूम कर इस मंदिर के दर्शन किए और बहुत ही ज़्यादा हमने इंजॉय भी किया। और इस तरह के आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे मूर्तियाँ जो कि श्री कृष्ण के दोस्त लोग थे, उनकी गोपियाँ थीं जो कि राधा के साथ नृत्य करती थी। बहुत सारे ऐसे चीज़ है फ्रेंड्स। गोवर्धन पहाड़ भी यहाँ पे बनाया गया है जिससे कि पानी के फव्वारे और पानी गिरते रहते हैं। और ये मंदिर बहुत बहुत ज़्यादा है, खूब खूबसूरत है फ्रेंड्स। और यहाँ पे हॉबी और आदि सामने से आ रहे हैं, बट मैं तो शूट करने में लगी हुई थी जिसके चलते मैं अपना नहीं रिकॉर्ड कर पाई। और फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मेरी ऐसी और भी वीडियो ज़रूर देखना पसंद करेंगे। तो आप मुझे सजेस्ट बॉक्स में सजेस्ट कर सकते हैं कि और मैं किस तरह की वीडियो बनाऊँ, क्योंकि आप लोगों की पसंद ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और मायने रखती है मेरे लिए, क्योंकि मैं अगर यूट्यूब पे हूँ तो आप ही लोगों के लिए हूँ। और फ्रेंड्स बस मैं अब अपनी वीडियो यहाँ पे ख़त्म करूँगी। और ये है वो गोवर्धन पहाड़ जो कि आपको अभी मैंने दिखाया। और ये इस तरह के ही ये राधा कृष्ण की मूर्ति है जो कि झूले पे बैठी हुई है और इस तरह से झूलते रहती है। ये दृश्य तो सही में बहुत ज़्यादा मनमोहक था फ्रेंड्स। एकदम यहाँ पे आने से ऐसा लगता है ना जैसे कि राधा कृष्ण बिल्कुल जीवित है इस मंदिर में। तो फ्रेंड्स मैं अपनी आज की ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.